हर वर्ष भारत सेथ पूरे विश्व में 21 जून को विश्व योग दिवस मनाया जाता है। दोस्तों 21 जून को विश्व योग दिवस या International Day of Yoga पूरे विश्व में मनाया जाता है। 21 जून साल का सबसे लंबा दिन होता है और योग से ही विश्व का जीवन लंबा हो इसी कारण इस दिन को पूरे विश्व में विश्व योगा दिवस के रूप में मनाया जाता है। तो दोस्तों 21 जून जो होता है वहा साल का सबसे लंबा दिन होता है और वेक्ति का जो जीवन वहाँ भी इसी प्रकार लंबा हो इसी कारण से इस दिन को यानि की 21 जून को विश्व योगा दिवस के रूप में मनाया जाता है यानि की International Day of Yoga के रूप में मनाया जाता है। महान भारतिया स्वामे विवेकानंद ने कहा था कि योग से मनिशों की आयू में बिर्दी होती है। मनाया जाता है इसके लिए आप description में दिये के link में जाकरके देख सकते हैं कि इसको क्यों और कब से मनाया जाता है। तो आप description में link को चेक करके देख सकते हैं। दोस्तों, Covid pandemic में योग की महत्ता बढ़ गई है और लोग योग के जरिए स्वस्त भी हो रहे हैं। इसी कारण से यहाँ योगा दिवस इंपोर्टेंट हैं तो कोविड-19 के चलते कोविड पेंडेमिक में योग से बहुत कोई बहुत सारे लोग ठीक हो रहे हैं इसी कारण से योगा की महत्वा बढ़ गई है यहाँ योगा पूरे विश्व को भारत की अमुल्य देन है तो दोस्तों यह जो योग है वहाँ पूरे विश्व को भारत की अमुल्य देन है यहाँ योग भारत से ही उत्पत्ति हुई है यानि भारत की ही देन है यहाँ दोस्तों हर वर्स विश्व योगा दिवस थीम के साथ मनाया जाता है तो इस वर्स का जो थीम है वहाँ है Be with yoga, be at home यहाँ है इस वर्स का थीम हिंदी में इसको कहेंगे योग के साथ रहें, घर पर रहें यहाँ है इस वर्स का थीम क्योंकि COVID-19 के चलते घर पर रहकर ही योग करना है इसी को ध्यान में रखते हुए इस वर्स का थीम इस परकार से बनाया गया है दोस्तों अगर हम पिछले साल के बात करते हैं उस वर्स का थीम क्या था यानि कि 2020 के थीम क्या थी तो उस वर्स का थीम था घर में रहकर योग करें तो 2020 का थीम था घर में रहकर योग करें और 2021 का थीम है वहा है योग के साथ रहें घर पर रहें तो आपको यह जानकारी को ध्यान रखना है कि पूरे विश्व में 21 जून को International Day of Yoga दिवस के रुप में मनाया जाता है और पहली बाद 2015 में मनाया जाता और साथ ही साथ इस वर्ष के जटीम है उसको आपको अच्छे से ध्यान रखना है